एंपी के उमरिया जिले के नरोजा बाद धाना अंतरगत अपनी सास को चाकू मारने वाले दामाद के उपर तीस हजार का इनाम म्रतका राजखुमारी गुपता उमर 55 साल की दामाद शंकर गुपता द्वारा चाकू जैसे हतियार से कईवार करने से गंभीर चोट हो जाने के कारण इलाज के दौरान म्रत्य हो गए थी जहां शेहडोल जोन के एडिजी डीजी सागर के द्वारा ग्राम जरहा में पहुँच कर घटनास्थल का विजिट करते हुए आरोपी शंकर गुपता निवासी सिनिवा रोड बुढ़हार को गुरफतार करने वाले को तीस हजार के नाम की घोश्टा की है वहीं आरोपी के उपर धारा अपराध क्रमांग 247 बटे 24 धारा 302 के अपराध में आरोपी को जल्द से जल्द गिरफतार करने के लिए पुलिस के द्वारा मामली की चान भी की जा रही है हमशार मैं डी सी सागर एडी शट्रोल जोन यह त्यंति दुखद और हिर्देवदार घटना है जिसमें जरहा गाउं थाना नरोजबाद यहां पर एक माता जी को राज़कुमारी रुपता जी को उनके एक दामाद के द्वारा चाकों से गोद कर गंबी रुप से घाल किया और चिकित्सा के दुरान उनकी शेडोल में विप्ति हुई आरोपी दुर्दान्त है अब यह फरार है जनते से अपील करता हूं मैं कि उसकी गरफ्तारी करवाने पर सूचना पर 30,000 रुपे की मैं उद्वोशना करता हूं जनते से अपील है कि इदि उनको कोई सूचना मिलती है तो ख्रिपा करके नौरजवाद पुलिस को या उमरिया पुलिस को या किसी भी पुलिस को तुरां सूचना दे जिससे कि आरोपी को पकड़ा जा सके और इसमें विदी देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर